Me like a Hellcat.
ये सीजन एक लड़के और उसकी एक इंच की छोटी और क्यूट सी गर्लफ्रेंड की लव स्टोरी पर बना है। लड़के को Little Lover कहाँ मिली, उन दोनों को कैसे प्यार हुआ और इस प्यार का अंजाम क्या हुआ, आइए जानते हैं। शुरुआत में एक बच्चा और बच्ची ग्रैंड माँ से एक इंच प्रिंसेस की स्टोरी सुन रहे हैं। स्टोरी सुनकर बच्ची बहुत एक्साइटेड हो जाती है और कहती है, मैं इस लिटिल प्रिंसेस को देखना चाहती हूँ। फिर वो दोनों उस प्रिंसेस को ढूंढने लगते हैं और बच्ची प्रिंसेस को ढूंढते हुए पूल के पास जाती है। उसका शूज पाँव से निकलकर पानी में दूर चला जाता है। तभी उस बच्ची को शूज में एक इंच प्रिंसेस नजर आती है, जिसे देख वो बहुत खुश हो जाती है। उसी वक्त बच्चा उसे देखकर वहाँ आता है तो वो बच्ची उसे वन इंच प्रिंसेस का बताती है, लेकिन तब तक वो प्रिंसेस गायब हो जाती है। आगे वो दोनों बच्चे एक दूसरे से अपना प्यार कन्फेस करते हुए हमेशा साथ रहने का प्रॉमिस करते हैं। नेक्स्ट सीन में हम फीमेल लीड शियोमी को देखते हैं, जो अपना नॉवेल लिख रही है। फिर विंडो में खड़ी अपने हीरो मिनामी को देखने लगती है, जो अपनी फेवरेट गेम केंडो की प्रैक्टिस कर रहा है। शियोमी उसे बहुत उदासी से देखती है। ऐसा लगता है जैसे वो मिनामी को पसंद करती है, लेकिन मिनामी की तरफ से ऐसा कुछ नहीं है। शियोमी स्कूल के लिए निकलती है तो उसकी नेबर मिनामी की मॉम उसे मिनामी का लंच बॉक्स देती है, जो वो ले जाना भूल गया था। शियोमी वो लंच बॉक्स लेकर भागती है कि जल्दी से मिनामी तक पहुंच सके। उधर लंच बॉक्स का याद आने पर मिनामी भी भागकर आ रहा होता है। जब दोनों की टक्कर होने पर दोनों के गिर के एक्सीडेंटल किस हो जाती है। शियोमी जल्दी से उठकर उसका लंच बॉक्स पकड़ाकर वहां से भाग जाती है। स्कूल में मिनामी और शियोमी एक क्लास में होते हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे से बात तक नहीं करते, बल्कि मिनामी किसी से भी बात नहीं करता क्योंकि उसे डॉक्टर बनकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, इसलिए वो हर वक्त पढ़ता रहता है। स्कूल में चियोमी डांस करते हुए दिखाई देती है तो हमें पता चलता है कि चियोमी बहुत अच्छी डांसर है, जो डांस कंपटीशन के लिए टोक्यो जाना चाहती है, लेकिन वो जानती है कि उसके पेरेंट्स नहीं मानेंगे। स्कूल से वापसी पर चियोमी का क्लास फेलो रिकू उसके साथ ही घर तक आता है और उसे एक नॉवल का बताता है कि ये मेरा फेवरेट नॉवल है। ये नॉवल चियोमी का ही है, लेकिन चियोमी अपनी आइडेंटिटी छुपाकर किसी और नाम से नॉवेल्स लिखती है। रिकू नेक्स्ट डे चियोमी को एक गिफ्ट देकर उससे अपने प्यार का इजहार करता है और साथ ही ये भी बताता है कि वो जानता है कि वो नॉवेलिस्ट है। चियोमी स्कूल से घर आते हुए रिकू के गिफ्ट को देखती बहुत खुश होती है। जब अचानक बारिश होने लगती है और चियोमी अपनी अम्ब्रेला निकाल लेती है, तभी वो मिनामी को देखती है जो उनकी क्लास फेलो सियोरी के साथ अपनी अम्ब्रेला शेयर कर रहा है और सियोरी उसकी तरफ बहुत प्यार से देख रही है।
ये देखकर चियोमी का दिल टूट जाता है और वो वहाँ से घर जाकर बहुत ज़्यादा रोती है। इसी फ्रस्ट्रेशन में चियोमी अपने पेरेंट्स से टोक्यो जाने की इजाज़त ना मिलने पर लड़ने लगती है। उसकी बदतमीजी पर उसके डैड उसे थप्पड़ मार देते हैं तो वो गुस्से से घर से चली जाती है। तूफानी बारिश शुरू होने पर वो घर आने लगती है, लेकिन तभी उसे मिनामी नज़र आता है। चोमी मिनामी से उसके और सियोरी के रिलेशन का पूछती है तो मिनामी उससे रूडली बात करता है। मिनामी की बातों से हर्ट चोमी वहाँ से जाती है तो तेज हवा से उसकी अम्ब्रेला उड़ जाती है, जिसे पकड़ते हुए चोमी उस पहाड़ के पास पहुँच जाती है, जहाँ हमने दो बच्चों को देखा था। यही हमें पता चलता है कि वो दोनों बच्चे मिनामी और चियोमी थे, जो बचपन से ही एक दूसरे से प्यार करते थे और साथ रहने का वादा भी कर चुके थे। चियोमी वहीं बैठकर मिनामी के बारे में सोचने लगती है कि जब मिनामी के डैड उसे छोड़ गए थे, उनके जाने के बाद मिनामी बदल गया और उसने चियोमी से दोस्ती भी खत्म कर दी। चियोमी रोते हुए दुआ करने लगती है कि काश मिनामी पहले जैसा हो जाए और वो फिर से दोस्त बन जाए। ये सोचते हुए वो वहीं सो जाती है। सुबह जब चियोमी की आँख खुलती है तो वो श्रिंक होकर एक इंच की हो चुकी थी और वो सोचती है शायद वो एक इंच प्रिंसेस बन गई है। दूसरी तरफ़ चियोमी के घर वाले उसके घर ना आने पर पुलिस ऑफिसर के साथ मिलकर उसे ढूँढने लगते हैं। वो ऑफिसर गॉसिप करने वाली आंटियों की तरह हर मिलने वाले को ये खबर सुना देती है, जिस पर मिनामी को भी पता चल जाता है कि चियोमी रात से घर नहीं आई। मिनामी उसी पहाड़ पर जाके चियोमी को आवाज़ें देने लगता है, तभी उसे चियोमी की आवाज़ आती है और जब वो देखता है तो उसे वो कहीं नज़र नहीं आती। फिर लिटिल चियोमी बहुत मुश्किल से उछल उछल कर उसे बताती है, मैं इधर हूँ, जिसे देख मिनामी शॉक रह जाता है। चियोमी को मिनामी अपनी पॉकेट में रखकर अपने घर ले आता है और उसे अपने साथ ही रूम में रखता है। चियोमी मिनामी के बगैर कुछ भी नहीं कर पाती, इसलिए मिनामी हर काम में उसकी हेल्प करता है। मिनामी चियोमी को उसके घर जाने का कहता है, लेकिन वो नहीं मानती और कहती है उसे इस तरह देखकर उसके पेरेंट्स बहुत अपसेट हो जाएँगे। फिर चियोमी अपने घर वालों को कॉल करके कहती है, मैं टोक्यो डांस कंपटीशन में आई हूँ, इसलिए आप लोग परेशान ना हो। नेक्स्ट हम चियोमी को एक छोटे से बोल को बाथ टब बनाकर उसमें बाथ लेता देखते हैं, जो मिनामी ने उसके लिए तैयार किया था। रात को मिनामी अपना टिश्यू बॉक्स खाली करके उसको चियोमी के लिए क्यूट सा बेड बना देता है और चियोमी मज़े से उस पर सो जाती है। सोई हुई चियोमी मिनामी को बहुत क्यूट लगती है और वो उसे बहुत प्यार से देखता है। चियोमी मिनामी को एक प्रिंसेस की कहानी सुनाती है, जो जादू की वजह से बहुत देर तक सोई रही थी। तो एक प्रिंस आकर उसे किस करके जगाता है।
इस कहानी से चोमी की मुराद तो ये थी कि मिनामी भी उसे किस करे, लेकिन मिनामी उसकी बात समझने के बजाय उसका मजाक उड़ाने लगता है। मिनामी चोमी को अपनी कोट की पॉकेट में डालकर स्कूल जाता है, जहां चोमी के बगैर भी सब कुछ वैसे ही चल रहा था। मिनामी उसे एक डॉल हाउस से डॉल का ड्रेस बाय करके देता है तो फाइनली चोमी ड्रेस चेंज कर लेती है। मिनामी को याद आता है कि उसकी ग्रैंड माँ ने एक मैजिक मैलेट का बताया था, जिसने वन इंच प्रिंसेस को उसकी हाइट वापस लौटा दी थी। वो मैजिक मैलेट पूरे चांद की रात में काम करता है तो वो चोमी को लेकर वहां जाता है, लेकिन उससे भी चोमी अपने साइज में वापस नहीं आती। फिर उसी रात तूफानी बारिश होती देखकर वो चोमी को उसी पहाड़ पर ले जाता है और वो दोनों उस बारिश में रात भर वेट करते रहते हैं, लेकिन चोमी उतनी ही रहती है। बारिश में भीगने की वजह से मिनामी को बुखार हो जाता है तो चोमी बहुत कोशिश करती है कि उसके लिए फ्रिज से ठंडा पानी लेकर उसकी पट्टियां कर दे, लेकिन वो छोटे होने की वजह से कुछ भी नहीं कर पाती, जिस पर दुख से रोने लगती है। उसे रोता देखकर मिनामी उसे कहता है, तुम बस मेरे साथ रहो। और चोमी जिसके लिए यही बहुत था, वो उसकी बात पर खुश हो जाती है, लेकिन उसकी खुशी तब दुख में बदलती है जब वो सेओरी को मिनामी का ख्याल रखता देखती है। सेओरी मिनामी के करीब आकर उसे किस करने लगती है तो चोमी बेचारी दुख से उसे देखती रहती है, क्योंकि इसके अलावा तो वो कुछ कर नहीं सकती। लेकिन उसी वक्त मिनामी चोमी का नाम लेता है तो सेओरी किस करने के बजाय पीछे हो जाती है। नेक्स्ट मिनामी चोमी के बहुत क्लोज से एक वीडियो शूट करता है, जिसमें चोमी का साइज नॉर्मल ही लगता है। फिर वो दोनों उस वीडियो को चोमी के घर वालों को भेज देते हैं, जिसमें चोमी ने कहा होता है कि उसे अभी कुछ टाइम मजीद टोक्यो में ही स्टे करना पड़ेगा। उसके पेरेंट्स उसकी खैरियत से होने का सुनकर सुकून में आ जाते हैं। मिनामी सेओरी के साथ स्टडी कर रहा होता है, जब मिनामी की पॉकेट में सोई चोमी खर्राटे लेने लगती है और बेचारा मिनामी फेक खांसी करते हुए चोमी को जगाता है। घर जाते हुए सियोरी मिनामी को किस करने लगती है तो चोमी से बर्दाश्त नहीं होता और वो उसकी पॉकेट से उसको पंच करती है और मिनामी पीछे हो जाता है और सियोरी समझती है वो शर्मा रहा है, इसीलिए वो उसको गाल पर किस करके चली जाती है। मिनामी का केंडो कंपटीशन होता है, लेकिन वो उसके लिए राजी नहीं होता। ये देखकर चोमी उसे समझाती है कि तुम हर सुबह केंडो की प्रैक्टिस करते हो, तो अब टाइम आ गया है कि तुम कंपटीशन में जाकर अपनी स्किल्स सबको दिखाओ। चोमी के कहने पर मिनामी कंपटीशन में केंडो फाइट करता है, लेकिन वो हार जाता है। उधर रिको क्लास में एक डॉल बनाकर लाता है जो बिल्कुल चोमी जैसी है और रिको उसे पॉकेट में बिल्कुल वैसे ही डालकर घूमता है जैसे मिनामी ने पॉकेट में चोमी को रखा होता है। ये देखकर मिनामी को काफी जेलसी होती है। चोमी जो काफी दिन से एक ही ड्रेस में थी, उसे मिनामी का रुमाल पसंद आता है और वो उससे कहती है, मुझे इसका ड्रेस बना दो। मिनामी उसकी फरमाइश पर कोशिश करके ड्रेस बनाकर देता है, लेकिन उसका गला बहुत तंग होता है और मिनामी वो ड्रेस नहीं पहन पाती। ये देखकर चोमी अपने घर से अपनी डॉल की ड्रेसेस लेने के लिए जाती है और बहुत मुश्किल से वो ड्रेसेस लेने में कामयाब होती है। मिनामी के स्कूल जाने के बाद जब उसके घर चोमी के अलावा कोई नहीं होता, उसी वक्त घर में चोर आ जाते हैं। चोमी ये देखकर मिनामी के टैब पर चढ़कर पैरों के साथ उसे मैसेज करती है तो मिनामी चोमी की फिक्र में फौरन स्कूल से भागता है। घर में चोर जब मिनामी के रूम में आने लगते हैं, चोमी म्यूजिक प्ले कर देती है और वो समझते हैं घर में कोई है, इसीलिए वो भाग जाते हैं। उधर मिनामी घर आकर चोमी को ठीक देखकर सुकून का सांस लेता है। चोमी की फ्रेंड टोक्यो कंपटीशन कॉल करती है तो उसे पता चल जाता है कि चोमी तो वहाँ गई ही नहीं। उधर अपनी डॉल का खूबसूरत ड्रेस पहनकर चोमी बहुत खुश होती है और खुशी से डांस करने लगती है। तो ऐसा करती वो एक छोटी क्यूट सी डॉल लगती है। मिनामी स्कूल जाता है तो हर रोज की तरह आज भी चोमी उसकी पॉकेट में होती है। रिकू के पास से गुजरते हुए मिनामी रुककर उसकी चोमी जैसी डॉल देखने लगता है। तभी चोमी उसकी पॉकेट से बाहर देखती है और रिकू उसे देख लेता है। उधर चोमी की बहन मिनामी के घर जाती है तो वो मिनामी के रूम में चोमी की डॉल के ड्रेसेस देखती है। तभी उसकी नजर टैब पर पड़ती है और जब वो उसे चेक करती है, वो सेम एड्रेस होता है जिससे चोमी ने अपनी वीडियो उन लोगों को भेजी थी। सेउरी रात को मिनामी के घर आती है तो मिनामी की मॉम उसे रात में रोक लेती है। मिनामी अपने रूम में होमवर्क कर रहा होता है। जब सेउरी उसके रूम में आती है और उसे हग करके अपना लव कन्फेस करती है, लेकिन मिनामी उसे पीछे कर देता है। फिर सेउरी उसे किस करने लगती है, लेकिन मिनामी उससे एक्सक्यूज करके कहता है, मैं बिजी हूँ। तो सेउरी को वहाँ से जाना ही पड़ता है। सेउरी को मिनामी के इतना क्लोज देखकर चोमी रोने लगती है। मिनामी उससे रोने की वजह पूछता है, लेकिन चोमी उसे कुछ नहीं बताती। नेक्स्ट डे मिनामी की ग्रैंडमा चोमी को देख लेती है, लेकिन वो समझती है ये वन इंच प्रिंसेस है। मिनामी की ग्रैंडपा चोमी के लिए ड्रेसेस बनाते हुए सबको बताती हैं कि ये वन इंच प्रिंसेस के लिए है, लेकिन कोई भी उनकी बात का यकीन नहीं करता। उधर चोमी की फ्रेंड रिकू को बताती है कि चोमी टोक्यो नहीं गई। उसकी बात पर रिकू उसके नए आने वाले नॉवेल के बारे में सोचता है, जिसमें उसने स्मॉल गर्ल और बिग मैन के बारे में लिखा था, और तभी उसे याद आता है मिनामी के पास भी चोमी जैसी एक डॉल है। चोमी की बहन मिनामी से चोमी के बारे में पूछती है तो वो उसे बताता है कि चोमी किसी मुश्किल में है, इसीलिए वो अभी अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती। चोमी की बहन उसकी बात मानकर चुप हो जाती है और अपनी फैमिली से इसका जिक्र नहीं करती। चोमी की बहन अपनी विंडो में खड़ी होती है। जब उसकी नजर मिनामी की विंडो में डांस करती चोमी पर पड़ती है तो वो उसे देखकर शॉक्ड रह जाती है। मिनामी ग्रैंडमा की तबीयत खराब होने पर उन्हें हॉस्पिटल ले जाता है। हॉस्पिटल में मिनामी को वॉशरूम जाना पड़ता है तो वो अपना कोट बाहर ही रखकर चला जाता है और कोट की पॉकेट में चियोमी होती है। तभी एक बच्ची आती है और वो मिनामी के कोट को झाड़ती है और उसमें से गिरती चियोमी को उठाकर ले जाती है। मिनामी जब वापस आता है तो कोट में चियोमी को ना देखकर बहुत परेशान होता है, क्योंकि ना तो वो उसे ढूंढ सकता था और ना किसी से पूछ सकता था। उधर चियोमी उस बच्ची के बेड पर होती है और बच्ची ने उसे बांधा होता है कि वो भाग ना जाए। वो बच्ची जिसका बेड ग्रैंडमा के बेड के साथ होता है, ग्रैंडमा उसे प्यार से समझाकर चियोमी उससे लेकर मिनामी को वापस कर देती है। तो मिनामी की जान में जान आती है। चियोमी की बहन हॉस्पिटल में मियामी को चियोमी से बातें करता देखती है और उसको पता चल जाता है कि चियोमी श्रिंक होकर वन इंच की हो गई है। फिर वो चियोमी से मिलती है। उधर सियोमी मिनामी से मिलकर पूछती है, क्या तुम चियोमी से प्यार करते हो? मिनामी कहता है हाँ मैं उससे बहुत पहले से प्यार करता हूँ, लेकिन मुझे इसका अंदाजा अब हुआ है। चियोमी जो मिनामी और सियोरी को साथ देखकर रो रही होती है, मिनामी उसके पास आता है और उसे कहता है, मुझे कभी छोड़कर मत जाना। उसकी इस बात पर चियोमी बहुत खुश होती है कि आखिरकार उन दोनों का बचपन का प्यार उसे वापस मिल रहा है। मिनामी के डैड वापस आते हैं और उसकी मॉम को डिवोर्स दे देते हैं। तभी मिनामी उनको देखकर उनके पास आता है और उन्हें कहता है, वो अपनी मॉम और दादी का ख्याल रख सकता है। उसकी ये बात सुनकर डैड उसे प्यार करके चले जाते हैं। चियोमी के घर वालों को पता चल जाता है कि वो नॉवेल्स लिखती है, जिस पर वो खुश तो होते हैं, लेकिन ये सोचकर उदास भी होते हैं कि चियोमी अपने दिल की वो बातें जो वो किसी से नहीं कह पाती, सब लिख देती है। उधर रिको जिसे मिनामी पर शक था, वो उसके घर आकर उससे कहता है, मुझे चियोमी जैसी डॉल दिखाओ। मिनामी उसे क्या बताता कि वो डॉल नहीं, जीती जागती चियोमी है। उसे चुप देखकर रिको खुद ही चियोमी को ढूँढने लगता है, लेकिन उसे नहीं मिलती। रिको उससे कहता है, मैं जानता हूँ तुम्हें चियोमी का पता है, इसलिए मुझे एक बार चियोमी से मिलवा दो। मिनामी कहता है, ये इम्पॉसिबल है, जिस पर रिको उसे चियोमी के नॉवेल का बताता है, जिसमें उसने अपने वन साइडेड लव का लिखा था। रिको मिनामी को समझाता है कि चियोमी तुमसे ही प्यार करती है और अगर तुम उससे प्यार करते हो तो उसे बता दो। मिनामी रिको को बताता है कि अपने डैड के छोड़ने के बाद मैं हमेशा प्यार करने से डरता रहा हूँ। रिको के समझाने पर मिनामी वहीं रिको के सामने अपने प्यार को कन्फेस कर लेता है। ये सुनकर चियोमी सामने आ जाती है और उसे देखकर तो रिको का मुंह खुला ही रह जाता है। रिको को जब सारी कहानी पता चलती है तो वो मिनामी से कहता है, मैजिक मैलेट के बाद सनराइज होते ही दुआ मांगने पर वन इंच प्रिंसेस अपनी असली साइज में वापस आई थी।
रिकू की बात मानकर चियोमी सनराइज होने पर दुआ करती है, लेकिन कुछ भी नहीं बदलता, जिस पर चियोमी मिनामी से कहती है, मुझे मेरे घर ले जाओ, मैं अपने पेरेंट्स को सब बताना चाहती हूँ। लेकिन मिनामी उसे खुद से दूर करने पर राजी नहीं होता। वो दोनों रोड पर ही बातें कर रहे होते हैं, जब एक कार के हिट करने से मिनामी का एक्सीडेंट होता है। चियोमी की मॉम मिनामी को बचाने आती है तो वही वो लिटिल चियोमी को देखकर शॉक में आ जाती है। मिनामी को हॉस्पिटल छोड़कर चियोमी की मॉम उसे अपने साथ घर ले जाती है। चियोमी की बहन तो पहले से ही बात जानती थी, लेकिन उसके डैड ये देखकर शॉक्ड हो जाते हैं। चियोमी की मॉम उसे बताती है कि मिनामी को अभी तक होश नहीं आया, तो चियोमी उनके साथ हॉस्पिटल जाती है। मिनामी को बेहोश देखकर चियोमी उसे किस करती है तो एक लाइट के साथ मिनामी होश में आ जाता है। खुश होकर चियोमी दोबारा उसे किस करती है और फिर लाइट के साथ चियोमी अपने असल साइज में आ जाती है। वैसे चियोमी ने तो स्टार्ट में ही मिनामी से इस ट्रिक का कहा था, लेकिन मिनामी ने ही उस पर यकीन ना किया था। चियोमी की हाइट उसे वापस मिल जाती है और दोनों इकट्ठे स्कूल जाते हैं, जहां मिनामी सबको बता देता है कि वो दोनों डेट कर रहे हैं। चियोमी और मिनामी स्कूल खत्म होने के बाद शादी कर लेते हैं। शादी के एक साल बाद मिनामी का मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो जाता है और चियोमी डांस कंपटीशन के लिए टोक्यो जाने लगती है। जाने से पहले मिनामी और चियोमी उसे पहाड़ के पास जाते हैं, जहां मिनामी उसे बचपन की तरह फ्लावर क्राउन पहनाता है। फिर दोनों हग करते हैं और उनके हैप्पी फेसेस के साथ ही ये क्यूट लव स्टोरी एंड हो जाती है। Thank you for watching.